नमस्कार ग्लिप्स जर्टिन में आपका स्वागत हैं मैं हूँ प्रगती अगरवार शेर बज़ार पर बज़ट के असर से गिरावट का रुख जारी है हफते के पहले कारोबारी दिन सुमवार को बज़ार पर एक बार फिर जोड़दार गिरावट हुई है जहां नेशनल स्चॉक एक्सचेंज पर निफ्टी 10,600 के नीचे फिसल गया वही सेंसेक्स ने भी पास सुंकों की गिरावट के साथ कारोबार की शुरुआत की सेंसेक्स और निफ्टी 1.25 फिजदी से जादा की कमजोरी के साथ कारोबार कर रहे हैं दोनों mid cap और small cap शेरों की जोरदार भी कावली देखने को मिल रही है बीस्टी के mid cap टेक्स में 20.75 फिजदी की गिरावट है तो निफ्टी के mid cap 100 बबी लगबग 3 फिजदी की गिरावट के साथ कारोबार देखने को मिल रहे है फिलाल BSE का 30 शेरों वाला प्रमुक इंडेस N6349 अंक्यानी लगभक एक फिस्दी की गिरावट के साथ 34,708 के स्तर पर कारुबार कर रहा है NSE का 50 शेरों वाला प्रमुक इंडेस Nifty 112 अंक्यानी 1.5 फिस्दी गिर कर 10,648 के स्तर पर कारुबार करता देखा गया Banking, Auto, FMCG, Media, Metal, Forma, Reality, Capital Goods, Consumer, Durables, Power All Oils and Gas शेरों की जम कर विकाबली देखने को मिल रही है Bank Nifty 1.5 फिस्दी की गिरावट के साथ 26,42 के स्तर पर देखा गया हाला कि Technology शेरों में निवेशकों का रुजान कायम रहा और सुबा के कारोबार में अच्छी खरीदी जारी रही गौर तलब है कि केंद्रिय बजट में Long Term Capital Gains पर टेक्स लगने से निवेशकों का सेंटीमेंट कमजोर हुआ है इसकी वज़ा से बजार में विकाबली बढ़ गई है सभी सेक्टोरल इंडेक्स में भी गिरावट देखने को मिली थी जनवरी महिने में लगातार 11,000 के पार रहने के बाद निफ्टी पहली बार इस स्तर से नीचे आया है सेंसेक्स भी 36,000 के नीचे आ गया है शेयर बजार को बजट से काफी उमीदे थी लेकिन एक विटी पर लॉंग टर्म कैपिटल गेंस लगाय जाने से नीवेशकों का सेंटीमेंट कमजोर हुआ है